क्या आपने निम्न लिखित प्रक्रियाओं को और उनमें आये बदलाओं को देखा है बर्फ अपने ठोस स्थिती से पानी अर्था द्रव की स्थिती में परिवर्तित होता है हम इन पदार्थों के रचना और उनमें आये परिवर्तन के प्रकार के बारे में क्या कह सकते हैं रचना के बारे में देखा जाये तो हम कह सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं है लेकिन रासाइनिक परिवर्तन में हमें बदलाव दिख रहा है परिवर्तन किस प्रकार के हुए हैं? अगर इसके बारे में विचार किया जाए तो हम देख सकते हैं कि भौतिक परिवर्तन में ये अस्थाई है और रासायनिक परिवर्तनों में ये स्थाई स्वरूप के परिवर्तन है स्थाई परिवर्तन के बाद बनने वाले पदार्थ को योगिक कहते हैं क्योंकि इन्हें मूल पदार्थों में लाना असंभव होता है किस प्रकार की अभिक्रिया हुई है अगर इसके बारे में देखे तो हम पाएंगे कि भौतिक परिवर्तन प्रतिवर्ती है और यहां किसी भी प्रकार की रासाइनिक अभिक्रिया नहीं हुई है वहीं दूसरी और रासाइनिक परिवर्तनों में जो अभिक्रियाएं हुई हैं वे अपरिवर्तनिया हैं और हम ये भी देख सकते हैं कि कहीं कहीं इन दो पदार्थों में रासाइनिक अभिक्रियाएं भी हुई हैं इस प्रकार हमने जाना कि रासायनिक अभिक्रिया में कुछ पदात बंधों को तोड़कर अत्वा कुछ नए बंधों को जोड़कर अपने आपको एक संपूर्ण नए पदार्थ में ढाल लेते हैं। विशेश बात यह है कि इन पदार्थों में मुख्य पदार्थ से भिन नगुणधर्म पाएं जाते हैं। उधारण के लिए कोईले को जब ऑक्सिजन की उपस्थिती में जलाया जाता है तब कार्बन क्लोराइड तयार होता है। इस अभिक्रिया में हवा में मौझूद कार्बन और ऑक्सिजन अभिकारक हैं और कार्बन डायॉक्सईड उत्पाथ है। रासायनिक अभिक्रिया का प्रस्तुतिकरण रासायनिक अभिक्रिया को शब्दों के माध्यम से दर्षाया जा सकता है जिसे शब्दों का समिकरण कहा जाता है उधारण के लिए sodium hydroxide अधिक hydrochloric aml इन्हें मिलाकर निर्मान हुआ sodium chloride अधिक पानी राशायनिक सूत्रों के सहायता से शब्दों के समिकरनों को लगो रूप में लिख पाना संभव है जैसे सूडियम हैडरो ऑक्साइड और हाइडोक्लूरिक आमल का आइनिक बंध तूठता है और उनसे रासायनिक अभिक्रिया के दौरान सूडियम क्लूराईड और पानी उतपात के रूप में मिलता है अगर हमने इन अभिक्रियाओं में लेटमर्स पेपर डाला तो हम पाएंगे कि सूडियम हाइड रॉकसाइड यह खशारी है हाइडोक्लोरिक अम्ल यह अमली यह है и sodium chloride और पानी यह दोनों उधासीन है इससे यह सिद्ध होता है कि इस अभिक्रिया में ऐसे उत्पादों की निर्मिती हुई है जिसमें अभिकारकों से भिन गुण धर्म है क्या आपको याद है रासायनिक सूत्रों को किस प्रकार लिखा जाता है